रहुल गांदी जी, श्रिमती सोन्या गांदी जी, डॉक्टर मनमोहन सिंग जी और मंच पर उपस्तित सभी नेतागणों से के वो दोहजार उन्निस का इतिहा सिग्जन घोष्णा पत्रूस का अनावरन करें अनावरन क कुते हैंने से के थाँ को ऑनावरन क कि अनावरन कौन पत्राएंस ने घल ऐसके का उलेता मैं उन्हार सिर्म तर्द correct. कॉंग्रेस अध्यक्ष और सभी नेतागर्णों का बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों हमें विश्वास है कि एक नए इतिहास की सरंचना ये जन घोशना पत्र 2019 करेगा और अब जिसकी हम सब को इंजार था मैं अनुरोद करूंगा कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी जी से कि वो आएं और अपना वक्त अवे यहां दें by Sonia Gandy ji, Manmohan Singh ji, Anthony ji, Pichitambaram ji, Gauda ji, Venugopal ji, all my Congress colleagues, General Secretaries, brothers and sisters, friends from the media, I would like to welcome all of you here today. we are releasing this manifesto and it is a massive step for the congress party when we started this process about a year back just when we started this process about a year back I spoke to Mr. Chitambaram Mr. Gauda and I gave them two instructions I said this is not to be a manifesto made in closed rooms I understand that the congress party has a lot of expertise but this manifesto should reflect the wishes of the people of India that is the first point and the second point I said was whatever is going to be in this manifesto has to be truthful I do not want a single thing in this manifesto that is a lie because we have been hearing large numbers of lies spoken everyday by our prime minister so I am happy to say that after over a year of work they have delivered on both those promises they have delivered the voice of the people and I know that because the moment we speak about things that are in the manifesto there is an immediate resonance from the people so when we speak about it when we speak about it when we speak about it we get a response from the people so this is We have worked on the manifesto committee so I want to thank the manifesto and the people of God and the rest of the team and thank the people of God and I want to thank the people of God so I want to thank the people of God so I want to thank the people of God and thank the people of God We have five big ideas our heart symbol Our heart symbol Our five main themes The first theme is new The new theme the government had said that we will put a £15,000,000 in a bank account and that was a lie and the whole state knows that it was a lie था हमने उनकी बात पकड़ी और मैंने मैनेफेस्टो कमेटी से पुछा और कहा कि सच्चाई निकालके हमें दीजिए हिंदुस्तान के गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में सच्च मुच हिंदुस्तान की सरकार कितना पैसा डाल सकती है और एक नंबर दिया उन्होंने मुझे बहत्तर हजार रुपे हर साथ गरीबी परवार बहत्तर हजार और यह कॉंग्रेस पार्टी की पहली गैरेंटी है कि हिंदुस्तान के 20 प्रतिशत सबसे गरीब परिवारों को हर महीने उनके बैंक अकाउंट में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार डाइरेक्ट पैसा डालेगे एक साल में बहत्तर हजार पांच साल में तीन लाख साथ हजार इससे दो काम होंगे पहला काम गरीबों के जेब में पैसा जाएगा किसानों के जेब में डाइरेक्ट पैसा जाएगा पहली बार और डूसरा काम जो नरेंद्र मोदी जी ने नोट बंदी करके जी एस्टी करके हिंदु lacking अर्ध्वेवस्ता की धजय लुए जैम कर दिए पूरे अर्वज्वेवस्ता को वह अर्ध्वास्ता एक बार फिर जंप स्थार्ट होके चालु हुँ में तो यह हमारा युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है नरेंद्र मोदी ने 2 करोड की बात की जूट मैंने इस मामले में भी मैनेफेस्टो कमिटी से कहा मुझे आप सच्चाई बताईए सच्चाई किया है 2 करोड नहीं किया जा सकते तो आप मुझे बताईए सच्चाई किया है मैं सच्चाई बोलना चाहता हूँ और सच्चाई बड़ी क्लियर है 22,00,00 सरकारी रोजगार खाली पड़े हैं उनको कॉंग्रेस पार्टी मार्च 2020 तक भर के दे देगी 10,00,00 10,00 युवाओं को ग्राम पंचाईतों में रोजगार दिया जा सकता है उन 10,00,00 युवाओं को कॉंग्रेस पार्टी ग्राम पंचाईतों में रोजगार दे दे एंटरप्रेनर्स के लिए आज अगर आप एंटरप्रेनर्शिप करना चाहते हैं कि इंडिया की दुनिया में आप बिजनस खोलना चाहते हैं अलग-अलग डिपार्टमेंट से आपको पर्मिशन लेनी पड़ती है रिश्वत देनी पड़ती है हमने एक बहुत इनोवेटिव आइडिया निकाला है तीन साल के लिए हिंडुस्तान के युवाओं को बिजनस खोलने के लिए कोई पर्मिशन की ज़रूँ है किसी से कोई पर्मिशन लेनी की ज़रूँ है आप जाईए एकदम बिजनस खोलिए जो बिजनस आप करना चाहते हैं करिए हिंडुस्तान को रोजगार दिलवाईए आप हिंदुस्तान को रोजवार दिलवाएंगे, हम आपकी मदद करेंगे, बैंक के दर्वाजे आपके लिए खोलेंगे, तीन साल के लिए कोई पर्मिशन की जरुरूरत है, क्वधान मंत्री ने मन्रेगा के बारे में बोला, भुग स्कीम है, बेकार स्कीम, मदाक उड़ाया, आज पूरा देश जानता है, कि मन्रेगा ने हिंदुस्तान की कितनी मदद की तो हम मन्रेगा के 150 दिन गैरंटी करना चाहते हैं, एक सो से अब हम एक सो पचास दिन गैरंटी करना चाहते हैं, किसान की बात, आप लोग जानते हैं, मद्यप्रदेश, चत्रीजगर, राजिस्तान, पंजाब, करनाटक में, कॉंगरिस पार्टी ने कर्जा माफ किया, दस दिन के अंदर कहा था, हम दस दिन में कर देंगे, द एक सेपरेट किसान बजट होना चाहिए, जैसे रेलवे बजट होता था, किसानों का एक सेपरेट बजट होना चाहिए, हिंदुस्तान के किसान को मालम होना चाहिए, कि उसको कितना पैसा दिया जा रहा है, उसकी MSP कितनी बढ़ाई जाएगी, सब उसके सामने होना चाहिए दूद का दूद, पानी का पानी होना चाहिए। तो यह हमारा पहला step और दूस्रा एतिहासिक step historical step लेकर करोड़ पती बैंक लोन लेते हैं। आपने देखा अनि-लमबानी जैसे लोग, मेहुल-चौक्षी जैसे लोग नीरव-มोदी जैसे लोग छोरी करके बैंक का पैसा ले कर भाग जाते हैं मगर जो हमारे किसान है इमानदार लोग वो जब बैंक लोन लेते हैं अगर वो पैसा वापस नहीं दे पाते हैं तो उनको जेल में डाल दिया जाता है एक क्रिमिनल ओफेंस माना जाता है हमने निनन्नय लिया है कि उसको अब हम क्रिमिनल ओफेंस ना माने अगर किसान कर्जा ना दे पाए तो वह क्रिमिनल अफेंस ना ओवो ओ निन ऊपनजा तो यह बहुत इतिहासिक निन्नophone है शिक्षा और स्वास्त हिंदुस्तान के भविष्चे के लिए बहुत जरूरी है शिक्षा में हमने निन्ने लिया है कि GDP का 6 प्रतिशत पैसा 6 प्रतिशत पैसा हिंदुस्तान के शिक्षा में दिया जाए युनिवर्सिटीज, कॉलेज़, आयाइटीज, आयाइम हमारे जो बहतर सबसे टॉप क्वालिटी के इंस्टिटूशन हैं हम उनको सब जगे सब लोगों के लिए एक्सेसिबल बनाना चाहते हैं तो एजुकेशन के लिए हमारा 6 परसेंट बजट का टार्गेट है नरेंद्र मौदी जी की सरकार ने उसको रिड्यूस किया है यूपीय के समय से रिड्यूस किया है हेल्थ केर में सरकार एक स्कीम लाई है बेसिकली स्कीम का लक्ष हिंदुस्तान की जनता से पैसा लेकर और 10-15 उद्योग पतियों को इंशॉरंस के माधियम से उनके जेव में पैसा डालना है तो हम इंशॉरंस प्राइवेट इंशॉरंस बेस्ट हेल्थ केर पर भरोसा नहीं करते हैं हम सरकारी हस्पतालों को सरकारी पबलिक हेल्थ को मजबूत करने का काम करेंगे और हमारा फोकस होगा, कि गरीब से गरीब व्यक्ति को high quality hospital की access हो, high quality इलाज की access हो, तो ये हमारे 5 focus areas होंगे, national security और internal security के आप जानते हैं, Congress Party का आपने record, आपको record मालूम है, पिछले पांच सालों में BJP की सरकार ने देश को बाटने का काम किया है नफरत फैलाने का काम किया है और उनका record आपको दिख रहा है जमू कश्मीर में उनका record आपको दिख रहा है आतंग आतंगाइड के जो casualties हैं वो बढ़ती जारी है तो हम Congress party देश को जोड़ने का काम करेगी देश को एक साथ लाने का काम करेगी और जो हमारा नैशनल और इंटर्नल सेक्योरिटी है उस पर हमारा जबरदस्ट फोकुस होगा आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद थैंक्यू जहन 15 राहे जब ठाइसं natuurlijk और दो betкимиशन्यवाद़ टंगा का जब हमारा जब साथ चा उमारे और कन्यवाद़ छेशं और उन्यवाद़ universe, क्लीवादराDAY, करी जबरा जब से रद्छाऊड़ पष्टावाद गार जगरे घंदाने का का